हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है PGT History का practice set 116 है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade, GIC और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं history सब्जेक्ट से, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं दोस्त तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन आप देख रहे हैं PGT में पूछा गया, टीजीटी में पूछा गया, 2016 में क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका है, जैन धर्म में एक पृथक संप्रदाय के रूप में श्वेतांबर की स्थापना में परिणत हुई। श्वेतांबर की स्थापना जैसे डॉट डॉट रहेगा, स्थापना में परिणत हुई, स्थापना में डॉट डॉट वल्लभी में परिणत हुई। तो ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, यहाँ का बी आपका सही है, वल्लभी, यहाँ डॉट डॉट रहना चाहिए तो सही आंसर होता। तो जैन धर्म में एक पृथक संप्रदाय के रूप में श्वेतांबर की स्थापना वल्लभी में क्या हुई, परिणत हुई। ऑप्शन बी आपका सही है। यहाँ पे अगर पाटलिपुत्र रहता दोस्तों तो हम पाटलिपुत्र कर लेते, लेकिन ऑप्शन में पाटलिपुत्र नहीं है तो इसलिए आपका वल्लभी आंसर हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए, क्लियर हो जाएगा आपका। हालांकि जैन धर्म का दो भागों जिसमें श्वेतांबर और दिगंबर में विभाजन तो पाटलिपुत्र में जैन धर्म की प्रथम महासभा जो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी में ही हो गया था। तो जैन धर्म का दो भागों में जो विभाजन है श्वेतांबर और दिगंबर, उसका विभाजन पहली जो महासभा हुई थी जैन धर्म की उसी महासभा में, पहली महासभा में ही हो गई। और ये पहली जो महासभा हुई थी, प्रथम महासभा हुई थी चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी, परंतु इसका जो है वास्तविक स्वरूप छठी शताब्दी ईसा पूर्व में वल्लभी में आयोजित जैन धर्म की द्वितीय महासभा में निर्धारित हुई। अतः प्रश्न में पाटली पाटलिपुत्र विकल्प में न होने के कारण वल्लभी समुचित उत्तर माना जाएगा। तो आपका वल्लभी आंसर हो गया। वैसे पहला जो पहली बौद्ध जैन संगति हुई थी उसी में क्या हुआ था, श्वेतांबर और दिगंबर में क्या हुआ था, जैन धर्म में दो भागों में बट गया था। तो इसको याद रखिएगा। श्वेतांबर दिगंबर का जो विभाजन हुआ है दिगंबर का, वो पाटलिपुत्र की प्रथम जैन सभा जो हुई थी, महासम्मेलन कह सकते हैं, तो उसी में दो भागों में जैन धर्म विभक्त हो गया था। आगे चलते हैं, दो नंबर क्वेश्चन है, जैन परंपरा के अनुसार 22वें तीर्थंकर नेमिनाथ संबंधित थे। जैन परंपरा के अनुसार जो 22वें तीर्थंकर है नेमिनाथ, वो किससे संबंधित है? परशुराम से, कृष्ण से, बिंबिसार से, उदयन से। तो आंसर हो जाएगा आपका कृष्ण से। जो जैन परंपरा के अनुसार जो 22वें तीर्थंकर हैं, 22वें तीर्थंकर, तो वो किससे संबंधित हैं? तो 22वें तीर्थंकर जो नेमिनाथ हैं वो कृष्ण से संबंधित हैं। ऑप्शन बी आपका सही है। व्याख्या देख लीजिए थोड़ा सा।
नेमिनाथ जैन धर्म के प्रसिद्ध बाईसवें तीर्थंकर थे। बाईसवें तीर्थंकर नेमिनाथ को जैन धर्म में कृष्ण के समकालीन और उनका चचेरा भाई माना जाता है। आगे देखते हैं, तीन नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपका PGT में पूछा गया है, वीर निर्वाण युग किससे संबंधित है? वीर निर्वाण युग किससे संबंधित है? जैन धर्म से, बौद्ध धर्म से, शैव संप्रदाय से, आजीवक संप्रदाय से। तो ऑप्शन आपका ये सही हो जाएगा, जैन धर्म से। जो वीर निर्वाण युग संबंधित है वो जैन धर्म से संबंधित है। ऑप्शन ए आपका सही है। व्याख्या देख लीजिए, वीर निर्वाण युग जैन धर्म से संबंधित है। यह चौबीसवें तीर्थंकर भगवान महावीर स्वामी के निर्वाण को स्मरण कराता है। जो वीर निर्वाण युग है वो चौबीसवें जो तीर्थंकर हैं भगवान महावीर, उनके निर्वाण को क्या करता है? स्मरण कराता है। यह कालानुक्रमिक गणना की सबसे पुरानी प्रणालियों में से एक है जिसका प्रयोग आज भी भारत में किया जाता है। आगे देखते हैं, फोर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन महावीर जैन के शिष्य के रूप में संबंधित थे? कौन जो है महावीर जैन के रूप के शिष्य के संबंधित है, मतलब महावीर जैन के जो महावीर हैं उनके शिष्य कौन है ये बताना है। मैखली गोसाल, पूरन कश्यप, पकुद कात्यायन, अजित केसम्बलीन। तो आंसर आपका ए के साथ जाएगा, मखली गोसाल। जो मखली गोसाल है, मखली गोसाल वो महावीर जैन के शिष्य थे। मखली गोसाल ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। मखली गोसाल जो है वो क्या है? महावीर के शिष्य थे। मखली गोसाल प्रारंभ में महावीर के शिष्य थे, किंतु बाद में मतभेद के चलते इन्होंने महावीर की शिष्यता त्यागा त्याग आजीवक नामक संप्रदाय की स्थापना की। पूछा जाता है कि आजीवक नामक संप्रदाय के या आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन है? तो मखली गोसाल हैं। मखली जो मखली गोसाल हैं वो आजीवक संप्रदाय के क्या हैं? संस्थापक है। और ये संस्थापक कब बने? जब जैन धर्म को छोड़ा छोड़ा तब इन्होंने क्या है अपने आजीवक संप्रदाय की स्थापना की। यह लगभग यह संप्रदाय लगभग एक हजार दो ईस्वी जो है तक बना रहा। इसका मत नियतिवाद कहलाता है, या इसका जो मत है उसको नियतिवाद कहा जाता है, जिसके अनुसार संसार की प्रत्येक वस्तु भाग्य द्वारा पूर्ण नियंत्रित एवं संचालित होती है। यही क्या होता है? नियतिवाद। नियतिवाद का मतलब है कि संसार की जो प्रत्येक वस्तु है वो पहले से ही भाग्य द्वारा क्या है, नियंत्रित और निर्धारित है। जो होना होगा, जो नियति में होगा वो होकर रहेगा, यही नियतिवाद है। आगे देखते हैं, आपका फाइव नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने ब्राह्मणों और श्रमिकों को सांप व नेवले की तरह शाश्वत दुश्मन कहा है? किसने ब्राह्मणों और जो श्रमों श्रमों को सांप व नेवलों की तरह शाश्वत दुश्मन कहा है? पाणिनि ने, पतंजलि ने, तारानाथ ने, अश्वघोष ने। तो ऑप्शन आपका फाइव का बी सही हो जाएगा दोस्तों, पतंजलि ने कहा है। किसने ब्राह्मण और श्रमणों को सांप और नेवले की तरह शाश्वत दुश्मन कहा है? तो वो किसने कहा है? पतंजलि ने कहा है। ऑप्शन बी आपका सही है। व्याख्या देख लीजिए थोड़ा। पतंजलि ने अपने महाभाष्य में ब्राह्मणों और श्रमिकों को सांप और नेवले की तरह शाश्वत दुश्मन कहा है। पाणिनि संस्कृत भाषा के प्रसिद्ध और श्रेष्ठ व्याकरणाचार्य थे। तो पाणिनि ने जो है, पाणिनि क्या है, संस्कृत भाषा के प्रसिद्ध जो है व्याकरणाचार्य हैं। अष्टाई जो है, अष्टाध्यायी संस्कृत व्याकरण पर लिखी गई इनकी प्रसिद्ध कृति है। तो पाणिनि की जो अष्टाध्यायी किसकी पुस्तक है या किसका महा व्याकरण ग्रंथ है, तो वो पाणिनि की है। अष्टाध्यायी को किसने लिखा है? पाणिनि ने लिखा है। ठीक है। पतंजलि व्याकरण महाभाष्य के रचयिता हैं। पतंजलि जो है व्याकरण महाभाष्य के क्या हैं? रचयिता हैं। पतंजलि का योग से भी संबंध है, तो इसको याद रखिएगा। महाकवि अश्वघोष संस्कृति के जो है प्रथम बौद्ध कवि थे। महाकवि जो घोष हैं संस्कृत के प्रथम बौद्ध कवि थे। अश्वघोष सम्राट कनिष्क के दरबार में रहते थे। बुद्ध चरित इनकी प्रसिद्ध रचना है। अश्वघोष की जो बुद्ध चरित है वो उनकी प्रसिद्ध रचना है। बुद्ध चरित जो है किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो अश्वघोष की प्रसिद्ध रचना है, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, आपको मिलान करना है, सूची वन को सूची टू से सुमिलित करना है और सही कूट के सहायता से आपको आंसर करना है। जैसे पीतल की जो मूर्ति है, तो पीतल की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन आपका जो जाएगा ए का दूसरा आंसर हो जाएगा। ए का आप किससे कर लेंगे? तो टू से आंसर कर लेंगे। पीतल की बुद्ध की जो मूर्ति है कांगड़ा से मिली है, तो कांगड़ा आप याद रखेंगे। पीतल की बुद्ध की मूर्ति जो है वो कांगड़ा से मिली है। कांसे की जो मूर्ति मिली है सुल्तानगंज से मिली है। कांसे की जो बुद्ध की मूर्ति मिली है वो कहाँ से मिली है? सुल्तानगंज से। बैठे हुए बुद्ध की मूर्ति जो मिली है वो कहाँ से मिली है? मानकुंवर से। मानकुंवर जो हो जाएगा वो आपका ऑप्शन तीन के साथ जाएगा। सी का मतलब तीन से ही कर लेंगे। और पार्श्वनाथ की जो मूर्ति है वो भोजपुर से, पार्श्वनाथ की जो मूर्ति है वो भोजपुर से कर लेंगे। तो इस तरह अगर आप मिलान करते हैं तो आपका डी सही हो जाता है पहले का दूसरे से।
और इसके बाद बी का चौथे से, सी का ए, तो आंसर आपका डी सही होता है। तो इसको मिलान को आप कर लीजिएगा अच्छे से, डी आपका सही आंसर है। आगे देखते हैं, इसके मिलान को थोड़ा सा देख लेते हैं। पीतल की बुद्ध की जो मूर्ति है कांगड़ा से, कांसे की बुद्ध की मूर्ति सुल्तानगंज से, बौद्ध बैठे हुए बुद्ध की जो मूर्ति है मान कुंवर से, और पारसनाथ की मूर्ति भोजपुर से। तो इन सबको नोट कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। आगे देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन है, मतलब आपको वक्तव्यों पे ध्यान देकर सही आंसर कूट की सहायता से सही आंसर का क्या करना है, चयन करना है। बौद्ध दर्शन बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय था। कथन कह रहा है कि जो बौद्ध दर्शन है वो बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय है। कारण बता रहा है क्यों कहा जाता था कि बुद्ध बहुजन संख्य जन को उसकी परेशानियों से छुटकारा दिलाना चाहते थे। तो इसमें देखेंगे कि कारण, कार्य और कारण दोनों सही है और जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या कर रहा है, तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। तो ए आप सही कर लेंगे। <clears throat> आगे देखते हैं आठ नंबर क्वेश्चन है, केवीएस में पूछा गया क्वेश्चन है, केवीएस PGT में पूछा गया क्वेश्चन है। बौद्ध धर्म के महासांधिक संप्रदाय की उत्पत्ति निम्न में से कहाँ हुई थी? बौद्ध धर्म में महासांधिक संप्रदाय की उत्पत्ति निम्न में से कहाँ हुई थी? कौशाम्बी में, पाटलिपुत्र में, राजगिरी में, वैशाली में। तो आठवां का जो आंसर है दोस्तों वो डी सही हो जाएगा, वैशाली में हुई थी। ऑप्शन डी आप सही कर लेंगे। बौद्ध धर्म में महासांधिक संप्रदाय की उत्पत्ति निम्न में से कहाँ हुई थी? तो वैशाली आप आंसर कर लेंगे, वैशाली सही आंसर है। व्याख्या देख लीजिए। बौद्ध धर्म वैशाली में होने वाली द्वितीय बौद्ध संगति में दो उप संप्रदायों थेरवादी और महासांध्विक में बट गया। स्थाविर परंपरा विनय में आस्था रखते थे। इनका नेतृत्व महाकंचायन ने किया था, जबकि महासांधिक परिवर्तनवादी भिक्षुओं का समूह था। इनका नेतृत्व महाकश्यप ने किया। बौद्ध संघ का मतभेद बढ़ता गया और कालांतर में स्थवीर ने हीनयान और महासांध्विक ने महायान का उदय हुआ। कालांतर में जो स्थवीर से हीनयान का और महासांध्विक से जो सांधिक था उससे महायान का क्या हुआ, उदय हुआ। यह बौद्ध संगति कालाशोक के शासनकाल में हुई थी और इसकी अध्यक्षता सर्वकामी ने की थी। किसने की थी? सर्वकामी या सावर मीर कहे थे, वो किए थे। आगे चलते हैं, नाइन नंबर क्वेश्चन है आपका और ये N B S P G T दो हज़ार सत, दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया क्वेश्चन है PGT का। निम्न में से कौन प्रारब्ध के दर्शन के समर्थक हैं? प्रारब्ध के दर्शन के समर्थक है लोकायत, जैन, चार्वाक, आजीवक। तो नाइन का आंसर जाएगा डी के साथ, आजीवक। तो निम्न में कौन प्रा प्रारब्ध जो प्रारब्ध है के दर्शन के समर्थक थे, तो वो आजीवक जो थे वो उसके समर्थक थे प्रारब्ध के दर्शन के। तो ऑप्शन आपका डी सही है। व्याख्या देखिए थोड़ा सा। आजीवक संप्रदाय की स्थापना मखली गोसाल ने की थी। मखली मखली गोसाल ने किस संप्रदाय की स्थापना की है? आजीवक संप्रदाय की। जैन धर्म से अलग होकर हमने ऊपर अभी इस पे चर्चा किया था कि मखली गोसाल ने आजीवक संप्रदाय की क्या की थी? स्थापना की थी। यह प्रारब्ध तथा नियतिवाद दर्शन का समर्थन करते थे। नियतिवाद को हमने जाना था, लेकिन प्रारब्ध जो है, प्रारब्ध जो है उसको नहीं जाना था। तो ये जान लीजिए कि ये भी किसने शुरुआत किया था, तो आजीवकों से ही संबंधित है। आजीवक जो संप्रदाय है उसी से प्रारब्ध का भी संबंध है। तो ये प्रारब्ध तथा नियतिवाद दर्शन का समर्थन करते थे तथा इनका ईश्वर, पुनर्जन्म, कर्मकांड में विश्वास नहीं था। यह भारत का प्रथम नास्तिकवादी एवं भौतिकवादी संप्रदाय था। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं दस number question, Mp assistant professor 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। आजीवक संप्रदाय का संस्थापक कौन था? तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा दोस्तों, मखली गोसाल थे। ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। हमने ऊपर इसका व्याख्या देखा है कि आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मखली गोसाल हैं और ये जो है आजीवक संप्रदाय जो है ये प्रारब्ध तथा नियतिवाद दर्शन का क्या करता है? समर्थन करता है आजीवक संप्रदाय। तो ऑप्शन आपका सी सही है। तो फ्रेंड्स ये थे दस क्वेश्चन। हमने बहुत जल्दी ही क्वेश्चन कराने का प्रयास किया है। हम किसी भी वीडियो में आपका टाइम व्यर्थ नहीं लेते हैं फ्रेंड्स। आपको प्रयास करते हैं दस मिनट है तो कम से कम दस क्वेश्चन कराया जाए, बीस क्वेश्चन कराया जाए, मतलब जितना कम हो सके बातें कम किया जाए, क्वेश्चन आपसे ज़्यादा कराया जाए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती हो, यूजफुल लगती हो तो आप लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत दिन के बाद वीडियो बना रहे हैं, थोड़ा तबीयत अच्छा नहीं चल रहा था तो इसलिए सॉरी। धन्यवाद साथियों, बने रहिए, आगे कल मिलते हैं। नमस्कार साथियों।